इस वीडियो में हम यह चीज़ डिसकस करेंगे कि किस तरह से आप मिनी टैप का सौफ्टवेर यूज करते हुए आप रिग्रेशन सिंपल लीनियर रिग्रेशन अनालेसिस जो है वो आप रोग प्रफॉर्म कर सकते हैं जो डेटा सेट हम क्लास में डिसकस कर रहे हैं जिसमें हैं स्ट्रेंथ और हार्डवुड कंसेंट्रेशन का डेटा सेट है जब आप मिनी टैप का सौफ्टवेर अपन करते हैं तो उसमें आपको दो विंडो मिलती हैं इसको हम कहते हैं वर्कशीट विंडो यहां पर आप बेस यहां पर आपको बिलिंक करती नज़र आएगी इसका मतलब आपका कंट्रोल जो है वो सेशन विड़ो में आ गया है वर्कशीट विड़ो सबसे पहला काम तो होगा हमारा वर्कशीट में डेटा एंटर करना यह जो C1 C2 C3 C4 यह कौलंस हैं जैसे हम कलास्रुम में डेटा रखते हैं तicz屋 कहते हैं कि इसी तरह से यह कौलंस है और उनके नाम उन्होंने रखे हूए है लेकर जो first row है देखें लेफ्ट साइट पर इसके उपर कोई number नहीं लगा हुआ ये उन्होंने रखा हुआ है कि आप अगर user अगर कोई specifically variables का नाम खुद भी assign करना चाहते हैं ताके बाद में हमें identification हो सके तो आप खुद भी लिख सकते हैं तो मैं यहाँ पर चुके हमारे पास data set है hardwood का और citrend का तो मैं यहाँ पर hardwood लिख लेता हूँ वो को जरूरी नहीं है आपको पहले जो और समर्जी variable लिख लें बाद में जो और समर्जी variable लिखते हैं तो इससे कोई concern नहीं है hardwood और citrend मैंने जारा उसके साथ xy भी लिख दिया ताकि हमें याद आ जाए कि यह x है हमारे लिए और यह y इसके बाद आपने यहाँ पर data एंटर करते हैं यह से hardwood की reading है 10, 15, 15 तो जिस तरह से excel में हम data feed करते हैं तो मैंने यहाँ पर उसी तरह से data set जो है वो feed कर दिया अब देखिएगा पहला जो step है वो हमारा identification के या तो हमें already underlink theory से उसका pattern पता होना चाहिए otherwise हम scatter plot की मदद से इनके दरम्यान किस किसम का relationship है तो identify कर सकते तो scatter plot available है graph में graph और पहली ही information जो आ रही है वो scatter plot की आ रही है अब इसमें मुफ्तरफ options हैं आपने सबसे पहले जो option है simple वो आपने select करना है देखिए अगर मैं इसको click करता हूँ तो यह dark हो जाएगी यह click करता हूँ तो यह dark हो जाएगी लेकर आपने सबसे पहली option click करनी है select और नीचे से select का button press करेंगे तो यह y वाले column में चले जाएगा करसल देखिएगा आपका automatically x variable वाले column में blink कर रही है hardwood को रखके select कर दीजेगा वो hardwood वाले column में select हो जाएगा clear and then ok कर देंगे तो आपके पास scatter plot जो है वो construct हो जाएगा और यहां से आप इसे expand करके और बड़ी सकते हैं कि यह scatter plot आपके पास आगा है और यह जो scatter plot है वो आपको इस चीज का idea दे रहा है कि यह जो graph है यह pattern है वो linear pattern की तरह यह graph जो है वो आपको represent कर रहा है तो linear pattern जो है वो graph का आपको indicate कर रहा है कि this is a linear pattern in the dataset तो यह ज़रा ज्यादा clear हो गया है अच्छा इसका एक advantage यह भी option की हुई है आप उसको word file में लेख सकते हैं अब click करके graph select हो गया है इस पर right click करें तो option आ जाएगी देखें लिखा हुए send graph to Microsoft word तो यह automatically अगर मैं इसको click कर दूँ तो उसने automatically एक MS word की file open करनी है और देखेगा यह देखें water पर उसने MS word की file open की और हमारा graph इस वगत यह है वो MS word की file में automatically shift हो गए और मैं दुबारा mini tap में वापस आगया आप यहां से minimize कर सकते हैं इस graph का डेटे से कोई तालुक नहीं रहा आप इसे बंद करना चाहेंगे तो वह आपको कहाएगा graph save करना है आपने करना नहीं save नहीं करना देखें data की ओपर कोई फरक नहीं पार नहीं प फिट करने के लिए आपको stats में जाना है regression में जाना है or regression and then fit regression model तो जाता sequence देखिएगा stats regression चुक्के stats में सारे analysis है regression fit the regression model इसको जब आप क्लिक करेंगे तो responses में आप से मांग रहा है dependent variable कौन है तो हमारे पास dependent variable है वो है strength क्लिक कीजेगा और select कर दीजेगा continuous predictors इससे मुराद है के independent variable कौन है तो हमारे पास इस वकत डेटे में independent variable है वो हमारे पास हार्ड वुड की concentration हार्ड वुड को आपने क्लिक किया और इस box में send कर देए and that's all बस यही काम आपको जो है वहाँ पर perform करना है इसके बाद आप इसको okay कर देगे मजीद इसके साथ दो option यह भी है कि आपको याद होगा हम fitted values भी find करते हैं और error की values भी find करते हैं fitted values वाय है जो best fit line से आती है आप storage option को क्लिक करें तो यहाँ पर एक तो coefficients भी save कर सकते हैं अब coefficient से मुराद है beta not और beta 1 उसकी शायद हमें ऐसा जरूरत नहीं है हमें जो values भी कहते हो और residuals value जिसको आप error values भी कहते हो अब उसने करना actually यह है कि उसने देखना है कि sheet में c2 तक data set है उसने जो third column c3 और fourth column c4 एक में उसने fitted value store कर दीनी है और एक में उसने residuals store कर दीनी है अगर मैं इसको okay करूं तो वो analysis भी करेगा और fitted and residual value भी store कर देगा देखे उसने fitted values भी store कर दी और residual भी चाहे आप इसे e का नाम देदे ठीक है ना खुद अपने identification के लिए और यहां पर आप fitted value या even हम उसको y head values कहते है तो वो भी आप लोग यहां पर fit कर सकते ताकि आपको clear हो जाए कि इस दो data sets में कहा है अब यहां तक output का तालुक है यह देखेगा यह best fit line आपके पास fit होके आगई यह हमारे पास B0 है और यह हमारे पास जो है वो B1 की value है अगर आप इसे select करके right click करेंगे तो send selected line to Microsoft Word देखेगे वो automatically जो जो चीज हमें चाहिए वो Microsoft Word में चाही जा रही है देखेगे मैंने fitted line भी बेज़ दी थी और वो Microsoft Word में जो है वो line भी जो है वहां पर जो है वो सारी की सारी जो है वो save हो गई है ठीक है और इसके बाद जो next था वो उसमें आपको याद होगा कि आपने वो coefficient tables और जो values हमें required थी वो भी आपके पास है अच्छा इसमें जो चीज हमें नहीं required ना वो हम delete कर लेते हैं like VIF various inflation factor यह आपको फिलहाल आपको idea नहीं है कि यह क्या है information तो यह जो coefficients है और यह वो table है इसको भी अगर आप select करें और right click करके send to Microsoft Word तो next options पे चला गया उसके बाद याद होगा आपको anova table हाँ anova table में अलबता थोड़ी entries हमारी requirement से ज्यादा है तो चाहे आप यह जो required entries नहीं चाहिए वो मैंने del कर दी और आपक बाकी extra information है जो शायद आपकी इस class के लिए इतनी जो है फार्दा timing आपको जो है वो usable ना हुआ आपके लिए and then इसको भी आप select करके और send to Microsoft Word और उसके बाद r square की value जो है वो भी आपको required है तो यह r square भी जो है वो भी आप लोग अपने data sets पे करते हैं बाकी information यह adjusted r square फिलहाल म नहीं है और अगर आप अपने word की file खूल के देखें तो जो जो required information थी वो information जो है वो हमारे पास आ गई बेसिकली आपको यह awkward नजर आ रही है सिर्फ इसके layout में जाके इसका जो margins है वो अगर आप custom margin करके left right margin और पेज का size बढ़ा दें तो यह fit हो जाएंगी otherwise इसमें कोई issue नहीं है अब यह ज्यादा readable है और easily आप अपने results को match कर सकते है तो जो sequence था अगर आप sequence फालू करें हमारे web notes पे तो हमने estimate भी कर दिया T test भी लगा दिया ANOVA भी लगा दिया R square भी आ गया ठीक है न तो यही सारी तरतीब जो हमने अपने class में manual पड़ी थी scatter plot आ गया और उसके बाद best fit line की equation हमने find out कर ली 143.8, 1.88 मैंने मैंने इसको जो basically जो है वो round figure में शायद लिखा हुआ है और यह देखेगा यह हमारे पास उसकी best fit line की coefficient 143 and 1.88 की figure जो है वो भी हमारे पास आ गए और step by step जो जो चीजे हमें required थी वो हमने यहां पर find कर ली R square की value भी हमारे पास आ जाएगी और T test apply करके उसकी value आ रही है 16.05 और अगर आप यहां पर देखें तो T test apply करके 16 point यहां चोके थोड़ा सा उसने accurate ली किया है तो वो 16.05 की बजाए 16.12 का answer जो है वो हमारे पास आ रहा है ठीक है ना तो बहुत ज़्यादा यह difference नहीं होगा अचा इसके बाद हमने यह चीज डिसकस की थी कि जी residual plot होना चाहिए ताके उसमें structure less होना चाहिए x-axis पे fitted values और y-axis पे residual अगेन हम scatter plot graph में चले जाते हैं scatter plot में चले जाते हैं simple scatter की बात करते हैं इस वकत यह जो पहला set है इसे del कर दीजेगा delete का button प्रेस कीजेगा यह फ़ितम हो जाएगा और y-axis पे click कीजेगा y-axis में आ जाएगा तो y-axis error और x-axis पे fitted values तो यह residual part आ जाएगा और यह देखें यह इस वकत structure less आ गया इसमें कोई pattern नहीं है कोई point इदर को जा रहे है को तो चार इदर को हैं फिर इदर को हैं तो कोई pattern नहीं है इसका मत्तब है कि everything is okay for this model और r-square की value भी 97% है that is seems to be a good fit model to our data से अब इसका काम utility का रह गया कि हम इसको अब use करके prediction के लिए से हम use करेंगे अब अगर आप इसको prediction के लिए use करें तो वहाँ पर मैंने का था कि आप y की value को estimate करें अगर x की value जो है वो 23 है तो 23 की जो अगर hardwood concentration होगी तो expected strength जो है वो कितनी होगी उसको हम estimate कर सकते हैं अब यहाँ पर mini tap में चुके अब आपने prediction करनी है तो regression regression predict यहाँ पर option आ रही है predict यह आप x की value देंगे तो वह आपको y की value predict करतेगा हब हम strength को predict करना चाहेंगे अगर hardwood की value जो है वो 23 हो ठीक और okay करतेंगे तो उसने आपको estimated value जो है यह दे दी कि आपको इस चीज की clarity होगी किस तरह से आपने simple linear regression model जो है with the help of a mini tap software आपने इसको calculate करना है और किस तरह से आपने इसकी output के results जो है वो दूसरी चाहुज पे भी आपने shift कर लेना है अच्छा जब दूसरा जो analysis हमने perform करना है वो है किस तरह से आप mini tap को use करते हुए non-linear regression है वो apply कर सकते हैं देखिए इसमे non-linear regression को attempt करने की direct option भी है लेकिन हमने जो procedure पड़ा है उसमें क्या करते हैं हम इसको पहले linear form में convert करते हैं अब apply some transformation and then फिर उसके उपर best fit line find करके और अपने original model पर transfer back करते हैं जैसे आपको याद होगा कि यह एक non-linear regression है इसके उपर हमने पहले इसे linear form में convert करना है किस तरह से हमने इसको linear form में convert करना है कि पहले हमने इसके उपर logarithmic transformation वगरा apply करके और इसको हमने linear form में convert करना है and then जाके हमने इसकी value जो है वो determine करनी है तो मैंने यह data set जो है वो यहां पर feed कर लिया अचा फर्स करें जो पहला step होता है आल्दो यहां पर बड़ा specified method है और हम इस method को dot नहीं करते हम underlink theory को dot नहीं करते हम खुद ही कहते हैं कि चले हम scatter plot draw करते हैं जब हम scatter plot draw करेंगे graph में और growth y variable है और time x variable है जब आप scatter plot draw करते हो तो देखे scatter plot आपको बड़ा ही clear pattern दे रहा है scatter plot ने बड़ा ही clear pattern जो है वो हमने उसने हमें portrait किया है कि यह grow कर रहा है जैसे उर्दू का word बे होता है and then यह बे की तरह करफ की तरह यह चल रहा है तो यह linear नहीं है तो इसके उपर linear equation fit करना sensible नहीं है वो जो growth model है उसको apply करने के लिए logarithmic transformation चाहिए हमें अब हमारा जो transformation बनती है वो कहता है जी y नहीं लेना बलके आपने log y लेना है यानिके y star log y और x variable जो है वो as it is ताके यह linear बन जाए अब देखे जो दूसरा graph में show कर रहा हूं इस में x और y axis पे क्या चीज है log y अब जब log y लेंगे और आप इस graph का pattern देखेगा यह बिलको line जो की तरह यह point सीदे हो गया है अब आप कह सकते हो कि अगर आप log y और x को use करोगे then आप इसके उपर line की जो equation है straight line की equation वो लगा सकते हो लेकिन x और y पर आपको नहीं apply करनी चाहिए चुके यह एक curve form में यह variable जो है वो वह पर available है तो अब इसका मतलब है कि हमें अब transform करना है तो मैं पहले ही लिख लेता हूँ y hysteric ताके मुझे याद आजए कि इसके अंदर मैंने log of y values जो है वो डेनी है अब log y values किस तरह से minute app के अंदर उसका एक calculator available है और वो calculator available है calc में c a l c और पहले ही option है calculator की इसे अब click करे गए तो वो सबसे पहले आपको expression लिखनी है अब हमें expression क्या लिखनी है हमें y values के क्या चाहिए logs चाहिए clear यहां पर यह function available है यहां से आप अगर l प्रेस करते जाओगे तो नीचे देखे आता जाएगा lag लेकिन lag तो नहीं चाहिए दोबारा l प्रेस कीज़ेगा left दोबारा l प्र select कीजिए यह blue है select है इसके बाद select करेंगे देखे खुद बाखुद वो function इदा लिखा हुआ है और आप खुद भी type कर सकते हो log 10 अब वो कहता है किसका log लेना है हमने लेना है growth का यह अब इसको click कर दें या इसके अंदर जहां number का word लिखा हुआ है अगर मैं इसे delete कर दूँ तो आप खुद भी यहाँ c1 type करता है c1 से मुराद क्या है log values उसका यह log लेगा और result को store कहता है जी मैंने क्या का परना है मैं उसे कहता हूँ तुम c3 में store कर दो c3 में इस तरह भी लिखा जा सकता है या आप इसे click करो और select कर दो तो दो नाम है उस column के c3 जो computer ने रखा अब sequence क्या बनेगा कि वह c1 के data का log लेगा और उसे एक नए column में store कर देगा और एक चीज़ और यहाँ पर आप फुट करते के assign as a formula इससे आप चेकने करते हैं ना चुके आपने यह एक formula अपलाई करके और उसकी calculations perform की तो log y आ गया ठीक अब आपके पास देखने के लिए क्य क्या x और y star जो के basically log y है क्या वाक्य ही वो linear form में आ चुके हैं मैं दुबारा scatter plot करता हूँ graph scatter plot simple scatter अच्छा यह पहले ही आ रहा होगा आप एक ही पैनल पे दो graph भी बना सकते हैं मैंने अब दूसर graph बनाया है log of y values और x values और multiple graph में जाके आप इसे कर दीज़ेगा in separate panel of the same graph वो करेगा क्या एक ही graph के दो पैनल बना देगा दो portion कह दें left right करके दो हिसे कर देगा graph के एक हिसे में वो x और y का graph कर देगा और दूसरे portion में जाके वो log y और x का graph कर देगा ताके मुझे यह पता चल सके कि कौन सा graph linear है तो देखें एक ही पैनल पर उसने दोनों graph कर दिये अगर मैं left side का graph देखूं तो वो x और y का है यह y है growth x axis पर x है और यह point देखें कर फार्म में तो इधर linear नहीं होना चाहिए था ठीक इधर linear नहीं होना चाहिए और दूसरा जो graph है वो बिलको state line बन रहा है इसका मत्तब है कि मुझे y की बजाए log y value जो है log y values वो मुझ message को भी conceive नहीं करता मैं कहता हूं नहीं मुझे नहीं समझ आई मैं चलें x y का ही linear equation ही fit कर देता हूं stats लगा देते हैं regression लगा देते हैं और regression में जाके fit the regression model और growth y की जगा और continuous की जगा x सेलेक्ट कर दिया हलेकि मुझे y star यूज करना चाहिए लेकिन मैं चलें इसी तरह से store कर देता हूं और storage में जाके उसी तरह से fits और residuals भी मैं store कर लेता हूं जो के शायद मुझे linear equations नहीं यूज करनी चाहिए लेकिन बहाल मैंने apply कर दिया analysis हो जाएगा उसमें कोई issue नहीं आए अगर आप r² की value देखते हो not bad 91% तो still आ रहा है r² ठीक आपने कहना जी इसमें भी तो काफी high आ रहा है बिल्कुल ठीक है लेकिन एक चीज हम इस कर रहे ह क्या scatter plot जो आपके पास residual plot है वो structureless हो गया है उसको देख लेते हैं तो graph scatter और इसको मैं आप delete कर लेता हूं ताके वो multiple graphs ना बने एक ही graph बनाए y-axis पे हमने residuals लेना है इसे error भी बोलते हैं और x-axis पे fitted values लेनी है तो लोग मैं इसदर इसको use कर लेता हूं और इसको यहां से select कर लिया okay कर दिया button जो के मैंने scatter plot से message नहीं पड़ा था मैंने x और y के ऊपर ही regression apply कर दी लिखें residual plot बड़ा ही clear message दे रहे there is a definite systematic pattern in the scatter plot है ना बड़ा ही clear है शायद scatter plot इतना बहतर message नहीं दे रहा था जितना आपको अब इस वकत इस screen पे नजर आ रहा है कि residual plot में तो बड़ा ही clear pattern है एक बड़ा ही clear structure है जो यह चीज़ indicate कर रहा है कि यहां पर x और y के दरम्यान linear regression नहीं apply करनी चाहिए आपको तो नहीं हमें करनी चाहिए हमें technically क्या करना चाहिए था हमें regression apply करनी चाहिए थी x और y steric की clear जानी के law y values की चलेंजी अब हम अपने original पर आते हैं और उसकी उपर regression fit करते हैं y की बड़ाए अब हमें y star use करना है और x that's okay और storage में जाके मैं fits और residual अब यह वह वाले fits और residual आएंगे जो x और y log y की regression से आएंगे clear और वह क्या करता है आखरी column के आगे ही place कर देता है यह देखिए उसने तू तू के साथ लिखके औ अब यह जो residual fits हैं यह linear के x y regression के हैं और यह जो है वह x और log y regression के हैं अब जाके अगर हम r square की value देखते हैं तो r square की value much improved form में आ गई 99.97% जो के पहले कितनी थी not bad लेकिन वहां structure वाला plot आ रहा था अब जाके देखते हैं कि residual plot की क्या situation बनती है simple scatter ले लेते हैं चलें हम पहले वाला भी रहने देते हैं जो के यह वाला था और hit hike ठीक नहीं था और दूसरा भी हम कर लेते हैं residual 2 y axis पे कर देते हैं और fits 2 जो x और y star के log के आई थी और multiple graph में उसी तरह से separate panel उन्दा सेम graph होगा ताके आपको पता चले कहा structure रहाग और structure less हो ग एक ऐसे चल रहे हैं और फिर point इस तरह से चलने स्टार्ट हो गया है ऐसे ही है ना ऐसे चलने स्टार्ट हो गया point उपर की तरफ यह इधर और एक point उदर इसका मत्तब इसमें कोई as such आपको clear cut pattern नहीं आ रहा बलके यह जो plots हैं यह इस वकर जो है वो एक random pattern पे जो है वो चले जबके यहां पर देखिएगा point decline हो रहे हैं and after specific point उन में increment आ रही है incline कर रहे हैं तो इसका मत्तब है कि अब आपके पास जो second model है जिसमें आपने log लेके transform किया था that is the most appropriate model लेकिन इसमें एक problem क्या आ रही है अभी यह यह जो आपने values find की हैं अगर आप इसको अपने original notes से match करे तो यह जो values हैं इस वकत वो आपने log log b not की value find की है log b not और log b1 यह देखिएगा यह log b not है b not नहीं और यह log b1 है अब हमें इन से इनके actually anti logs जो हैं वो अगर हम इसके calculate करते हैं anti log तो then हम value सारी की सारी जो है वो reverse कर सकते हैं अब इसके लिए अगर आपको करना यह था उसी तरह से उसी pattern पे जाते और storage में जाके आप coefficient की store करवा लें वो coefficient भी एक column में store कर देगा यह देखेगा उसने coefficient column भी store कर दिया अच्छा जितनी दफ़ा आप run करोगे उतनी ही दफ़ा वो residual और fitted value जो है वो back पे calculate करता जाएगा जितनी दफ़ा आप इस procedure को run करोगे और otherwise otherwise आपको चाहिए कि अगर आपको कुछी एक चीज़ की जरूरत है तो बाकी चीज़े बाकी option जो है आफ कर दीजेगा like storage में चले जाएगा और आपके fit और residuals बार बार नहीं करने मैं अगर मैं अगर इसको सब को delete कर लूँ ताके sheet में चुक्कि जितनी दफ़ा भी आप करेंगे उतनी ही दफ़ा उसने extra calculations हर दफ़ा करनी है stats यह आप पहले से ही decide कर लिया कि आपको coefficient भी चाहिए तो आपको coefficient calculate करने के लिए storage में जाना है और इस तफ़ा फर्स करें fits और residual और coefficient यह तीन चीज़ें चाहिए जो चीज़ नहीं है यह वो off कर दीजेगा और यहां पर आप करेंगे तो वो तीन चीज़ें आपको calculation और यह वह ही coefficient है यानि के यह B0 है और यह वाला coefficient जो है वो B1 के तोर पर आपके पास आ गया अब आपको इसके ना anti-log चाहिए या 1.154 का भी चाहिए तो 1.51 फांट फिगर में और 0.54 का भी anti-log चाहिए दोबारा आप calculator पर चले जाए calculator यहां पर अब आप coefficient जो है वो आपके C6 कॉलम में देखें स्टोर हैं C6 में यह C6 कॉलम में अब यहां पर anti-log आपको नहीं मिलेगा एक्चुली जो log होता है जिसे base 10 कहते हैं मैं उस detail में नहीं जा रहा है कि log क्या चीज है anti-log का मतलब होता है कि अगर आपने जिस चीज का anti-log लिखना हो उसको 10 की power में लिख दिया जाए तो उस number का anti-log आजाता है 10 की power में जो number भी लिखेंगे एक्चुली उसका anti-log आजाएगा आप समय लें 10 और यह power बटन है head this one यह यह समय लें मैंने anti-log लिखा हो है फिर आप bracket लगा लें और इसमें आप C6 लिख दें तो समझें के यह word आपने न यहां तक anti-log का word लिखा हो है एक्चुली जैसे lock base 10 का word है न वहाँ पर वो नहीं मैं आपको explain कर रहा है के base 10 से क्या मुराद है इसी base 10 की वज़ा से ही anti-log एक्चुली इस तरह से आ रहा है और इसका जो result है वो c7 column में आप store करवा दें सॉरी c7 c7 column में आपने इसके result store करवा देने देखें अब यह आपके पास be not आ गया original form में 32.1469 और हमारा क्या था यह चुक्छे मैंने यहां पर सिर्फ 1.51 को use किया था और उसने यहां पर 1.50714 को use किया ऐसे है न और then वो value जो है वो determine हो गई और जो दूसरी value है वो 1.43 है और यहां पर भी अगर आप इसे round कर लें तो 1.42 की बजाए 7 की बजाए यहां पर 3 तो यह हमारे पास आप original form में यह values आ गई मैंने step by step वो जो values थी वो हमने इसको determine कर लें step by step हमने इसकी value जो है वो determine की अब आपने फर्स करें यह वाली prediction करनी है तो आपको क्या करेंगे b0, b1 और x दुबारा आप calculator open कर लें 32.36 मैं यह use कर रहा हूं ताकि answers match करने 32.36 multiply with 1.43 और power 7 क्योंकि हमने 7 hours की prediction इसकी उपर करनी है अब आप direct prediction इसलिए नहीं कर सकते कि आपने log form में model लिया है और उसे return back करके अपने original model में उसे convert किया है 32.36 तो दुबारा हम calculators पे जाएंगे यहां पर हमें calculator करनी है 32.36 multiply with 1.43 और power 7 और इस result को आप किसी भी constant में store कर सकते हैं अब constant तो कि single number answer आएगा ना आप यहां पर के के साथ कुछ भी number लिखने के 1 यह mini tap को पता है वो क्या करेगा इसकी calculation करेगा और answer को के 1 में उसने store कर देंगा कर दी calculation prediction की store कर दी उसने k1 में अब उसको देखना कैसे है आप जाएंगे data display data और देखें उसने k1 में यह चीजें जिस जिसमें चीजें store की थी सारी list आ रही है और आप यहां पर select करके कह दें के मुझे k1 की reading दिखाए 395.7 something 395.70 round figure किया तो वो answer उसने आपके लिए जो है वो generate कर दिया must k के के लावा कोई और लिखेंगे न b c d f तो वो नी store करेगा k और उसके साथ कोई number लगा दे k1 k2 k3 k4 there are 4 many तो इस तरह से आप multiple जो non-linear regression है उसको जो जो step के साथ आपको transform करना पड़ा आपने उसे transform किया scatter plot देखे और देन आपने decide कर लिया कि हाँ इसके उपर जो है वो non-linear regression लगनी चाहिए तो आपने उसे transfer back करके और उसकी सारी की सारी value जो है वो determine कर ली जी अब जो दूसरी non-linear regression थी मिखेलस मेंटन equation उसको हम किस तरह से इसके उपर implement कर सकते हैं यह वो data set है जो हमने class में discuss किया है यह आपने video lectures पर देखा c further concentration जो equation की right side पर variable आ रहा है वो independent है इसको हम x के तोर पर याद करेंगे और जो dependent variable है जो equation की left side पर आ रहा है उसे हम y variable के तोर पर जो है वो याद रखेंगे अब मैंने minute app में यह data set जो है वो already feed कर लिया है x का जिसको c मैंने साथ x लगा देखा देखा कि हमें याद रहे यह x है यह independent है यह x-axis पर आना है और यह dependent है यह y-axis पर आना है अगर तो बड़ा clearly उसने यहां पर mention किया हुआ है कि यह वाली equation यूज करनी है इसकी estimation के लिए जो को transform करके हमें linear equation में बदलना है अगर मैं इससे message नहीं ले रहा है और मैं scatter plot की तरफ जाता हूं तो scatter plot भी देशी आपको यह message देगा कि यह linear equation जो है वो नहीं आ रही और मैं जो previously था उसको मैं delete कर लेता हूं अब y variable click कर लेगे पहले velocity वो y पर आ जागी और concentration x पर और जब आप इसे okay करेंगे तो यह देखें बड़ा ही clear message आपको मिल रहा है कि जी line जो है वो basically पहले कुछ इस तरह से चल रही है and then फिर वो decline trend पर आती है यानिके पहले वो rapid increase है and then फिर decline जानिके slow increase कर रही है तो यह कमस्कम line linear form में नहीं है message भी यही था फिर आपने इसकी transformation पढ़ी किस तरह से आपने इस line की equation को linear form में जो है वो आपने transform करना है अब इस transformation में जो y star बनता है dependent variable वो है 1 over v ठीक और जो x star बनता है वो क्या है 1 over c तो यह हमारी transformation बनती है अब यहाँ पर मैं x star लिख लेता हूँ जिससे मुराद होगी 1 over c और यहाँ पर मैं y star लिख लेता हूँ जिससे मुराद होगी 1 over v क्योंकि हम x y की form में ज्यादा मतब हम familiar है तो dependent और independent तो इस वज़ा से यह मैंने notation जूज कर लें अब आपने रैसी प्रोकल्स लेने है उसी तरह से कैलक में जाएं कैलकुलेटर पर जाएं expression में जाके आप value प्लेस कर दें कि यह जो expression आपने लिखी हुई है वहाँ value प्लेस कर दें वन डिवाइड़ बाई और c आप इसे select कर दें और इसकी value को store करेंगे हम x star में जो कि यह हमारे लिए independent variable है और assign as a formula आप इसको क्लिक कर दीजेगा okay कर देंगे तो वह रैसी प्रोकल values जो है वह उसने find कर ली इसी तरह से y में भी अब y में one over और वह आजाएगा वी select किजेगा और उपर से इसका column change कर दीजेगा कि यह c4 cell में इसे store करते select and then इसकी value क्लिक करेंगे तो यह है अगर मैं इसका graph बना के देखता हूं graph और simple scatter दोनों को एक ही graph में रहने देते हैं पहले मैंने y और x का graph बनाया अब मैं y transformed और x transform का graph अगर बनाऊं तो देखें एक panel कहता जी graph ऐसे करके चल रहा है और यह कहरा यह सीधे हो गया है होगे न सीधे इसका मतलब है the most appropriate हो गया कि आप second जो option है कि जिसमें आप reciprocal values के ऊपर regression transformed variables के ऊपर अब आपने regression apply कर देनी तो transformed variables stats regression regression fit the regression model अब transformed variable use करने हैं और यहां पर आपने y star use करना है और इसकी जगह आपने x star use करना है अच्छा आप storage पे जाके अगर आपको fits भी चाहिए लेकर हमें coefficient चाहिए क्योंकि हमें पता है कि यह दुबारा हमने इसको वापस original coefficient जो है वो generate करने okay करते हैं और okay करतेंगे तो आपके पास यह coefficient जो है वो generate हो गए और ज्याद रखेंगे कि जो coefficient हमारे पास आ रहें देखे 1.988 पहले match कर लेते हैं 1.9977 और 1.9977 को इसने round figure करके 8 और 4.266 और दूसा coefficient आ गया 4.26 तो यह दो match कर गया अब आपने इसकी transfer back करनी है अब देखें जो पहला coefficient है जिससे हमें actually अगर आप original model की बात करें तो वो हमें Vmax की value मिलेगी ऐसे था ना Vmax की value हमने calculate करनी है तो वो है 1 over Vmax 1.988 और यहां से Vmax जो के हमारे पास maximum velocity का जो coefficient है जिसको आप B star से actually calculate करेंगे वो होगा जो B star की value है उसे आपने 1 divide करना है B star की value है यानि कि यह वाली इसे 1 over this coefficient करेंगे तो हमारे पास मिकहलस मैंटन equation का जो coefficient Vmax है वो आपके पास आ जाएगा दुबारा calculator पर जाएंगे calculator की option कलेक्ट करेंगे और इस दफ़ा आपने value जो calculate करनी है वो आपने करनी है 1 divided by अब यह कैसे लिखते है 1.99776 एक तरीका कार तो यह है कि आप इसको वैसे ही इदर से note करके लिख ले 1.99776 यहां पर किस में store करना है आपको मैंने का था यह एक answer आएगा आप इसे k1 k2 k3 में store करें बिल्कुल सही है वो भी किया जा सकता है सेकेंड वे यह है कि आप इतर ना वी मेक्स लिख लें कि यह यह वी मेक्स का answer जो है ना वो यह आएगा अब उसने करना क्या है उसने एक नए column में उसकी value प्लेस कर देनी 0.550561 यह देखें 0.5005 और 0.5005 और उसने जो के ज्यादा तर rounding नहीं की मैंने एक शाद्व तर rounding की हुई तो इस वजह थोड़ा सा फरक है अब जो दूसर कोफिशंट है मेंटन मेंटन कोफिशंट उसकी जो answer आ रहा है वो कहता जी के वो वी मेक्स का जो answer आपने calculate किया हुआ है that is 0.0550 इसको आफ 4.266 से multiply करतेंगे यानि के अब मुझे इस काफिशंट को इस के साथ multiply करके जो answer मिलेगा वो मेरे पास के एम आएगा clear मैं उसी तरह से calculator options के on कर लेता हूँ और यहाँ पर यहाँ पर एक तरीका कार तो यह है कि आप लिखने की बजाए आप लिख दें के इसको अब इसका address किया है यह है c6 column का पहला entry तो आप लिख दें c6 column है और bracket के अंदर उसकी पहली entry लिख देंगे तो इससे मुराद होगी c6 column की पहली entry इसे multiply करतें c5 column की दूसरी entry के साथ तो c5 column bracket और उसकी second entry और यहाँ पर यह आप value store कर रहेंगे दूसरे variable की जो के km के साथ है and then उसकी भी value 2.1355 2.135 और आपके पास उसका answer आ गया एक वे तो यह था और दूसरा उसी तरह से अगर आपके पास यह सारी चीज़े आपको नजर आ रही है और आप direct भी value दिख सकते है 0.500561 multiply with 4.26631 और इसे km में store कर देंगे तो तब भी वही answer आपके पास जो है वह exactly आजाए तो दोनों तरह से आप इसको refer back कर सकते हो and then यब आपके पास Vmax और Km की value आगई तो Vmax और Km की value आगई और आपने मेखेलर मेंटन एक्वेशन जो है जो के एक non-linear थी उससे ट्रांसफर्म किया linear form में linear form में करके आपने उसकी value इसको determine किया and then आपने उसकी value जो है वो determine कर ली और आप देखेंगे भी कि जो residual plot है वो point कुछ इस तरह से चल रहे हैं और फिर कुछ ऐसे चलना स्टार्ट हो गया तो इसका मत्तब है कि वे एक structure less part हो गया और आपने इसकी equation जो है वो सही fit की और अगर आप r square की value भी calculate करते हो तो देखें 99.287 जो है वो इसकी value आगी तो हुपसो अब आपको इस चीज का idea हो गया किस तरह से आपने mini tab यूज करते हुए simple linear regression और non linear regression को transform करके और आपने अपनी calculation जो है वो आपने perform कर लेनी तेंक्यू बरी मच जी